जिहां नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का चेर परिचित दोस्त पुना हुपस्तित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में एक नए ओशधी ले करके एक नहा नुश्खा ले करके दोस्तों जिहां हमारी आज के ओशधी है दोस्तों पपीता जिहां दोस्तों आएए आज हम जान एक ऐसा फल है दोस्तों जो आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगा अगर आपके घर के सामने कुछ जमीन है तो आप इसका पींड भी लगा सकते हैं ये एक ऐसा फल है जिसे कच्चा होने पर भी इस्तेमाल में लिया जा सकता है इसका छिल का बेहद मुलायम होता है जो आसानी से उतर जाता है इसे काटने पर इसके भीतर कई छोटे-छोटे काले रंग के बीज होते हैं दोस्तों आए अब इसके लाभों के बारे में जानते हैं कोलेस्ट्रोल को कम करने में सहायक जी हां पपीते में उच्च मात्रा में फाइवर मौझूद होता है साथ ही यह बिटामिन सी और एंटी ऑक्सिडेंट से भी भरपूर होता है अपने इन ही गुनों के चलते ये कोलेस्टरॉल को नियंतरित करने में काफी असरदार है वजन घटाने में जिहां दोस्तों एक मध्यम आकार के पपीते में 120 कैलोरी होती है ऐसे में अगर आप वजन घटाने की बात सोच र बाटाने में मददगार होते हैं रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ाने में जी हां रोग प्रतिरक्षा शमता अच्छी हो तो बीमारियां दूर रहते हैं पपीता आपके शरीर के लिए अवश्यक विटामिन सी की मांग को पूरा करता है ऐसे में अगर आप हर रोज कुछ मात मातरा में पपीता खाते हैं तो आपकी बीमारी छूम अंतर हो जाएगी यानि कि आपको बीमारियां कम होंगी दोस्तों होने की संभावना कम हो जाएंगी आखों की रोशनी बढ़ाने में जिहां दोस्तों पपीते में विटामिन सी की भरपूर मातरा होती है साथ ही विटा अधान में भी कारगर होता है दोस्तों पाचन तंत्र को सक्रिय रखने में जिहां दोस्तों पपीते के सेवन से पाचन तंत्र भी सक्रिय रहता है पपीते में कई पाचक एंजाइम्स होते हैं साथ ही इसमें कई डाइटरी फाइवर्स भी होते हैं दोस्तों जिसकी वज़ा से पाचन क्रिया सही रहती है पिरियर्ट के दौरान होने वाले दर्द में जिन महिलाओं को पिरियर्ट के दौरान दर्द की शिकायत होती है उन्हें पपीते का सेवन करना चाहिए पपीते के सेवन से एक उर जहां पिरियर्ट साइकल नियमित रहता है वहीं दर्द भी कम होता ह या यू कहें दर्द में राहत मिलती है इसके साथ साथ पपिते में हमने आपको बताया एंटि-वेक्टिरियल गुण होते हैं दोस्तों कैंसर से बचाता है यह इंफेक्शन या एलर्जी से भी आपके रक्षा करता है आपके लिवर को प्रोटेक्ट करता है किड्नी को प्रोटेक्ट करता है बुखाराने पर जिहां दोस्तों बुखाराने पर पपीते का बीज का सेवन काफी फायदे मंद होता है इसमें मौजूद एंटी बैक्टिरियल तत्व बार बार पहलने वाले जिवानों से रक्षा करते हैं और आपको स्वस्त रखने में मदद करते हैं तो इस प्रकार से आज के हमारी औशधी रही दोस्तों पपीता अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे एक और नई और नया नुस्खा ले करके तब तक के लिए धन्यव प्रताग!